हेलो गाइज वालकम बैग टू दे चैनल तो आज हम इस वीडियो में मून नाइट की न्यू उनिफॉर्म के साथ एबी एक्स ट्राइग करेंगे और देखेंगे कि यह कितना स्कोर कर पाता है कॉंबेट सुपर हीरो डे में विच सीटीपी ओफ एनरजी और मैं आपको परसनली बता हूं गाइज यह यूनिफॉर्म काफी ज्यादा ओपी है काफी ज्यादा ओसम है इस मून नाइट केरेक्टर को बोटम अफ दी लिवल से टॉप अफ दी लिवल बना देती है और अभी इस टाइम पर नेम और कैप्टन अमेरिका मिस्टर फंटास्टिक इन सब के दिन गए मून नाइट इस रॉक इन ड्रॉल बेवी काफी ज्यादा अच्छा इसका अटेक बफ है काफी ज्यादा इसके स्किल सेट काफी ज्यादा अच्छा है आप ABX में साइलेंस और बना देती है तो बिना केसी देरी के गाइस मैं आपको इसकी बिल्ड बता देता हूं उसके बाद अपन गेमप्ले स्टार्ट करेंगे इसके फिफ्ट स्किल में 15% ओल स्पीड बफ है तो अगर आपके पास 115 परसेंट अटेक स्पीड हो तो भी वह मेक्सड आउट हो जाएगी critical rate 40.26% है critical damage maxed out है ignore defense maxed out है skill cooldown maxed out है सारे slots amplified है जिसमें मैंने 5 और 6 star के physical attack, dodge, ignore defense और critical damage के uru डिये वह है एक uru miss है जो की मेरे पास uru है नहीं तो मैं देने बायास को सारी स्केल्स लेवल 6 पर है टाइप इनेस्मेंट रेंग 5 पर है पावर ओफ एंगरी हल्क स्टेज 6 आईजवेट सेट दियावा है मैंने इसको सीटी प्यू ओफ एनरजी दियावा है एजे कस्टम गियर जिसमें इगनोर डोज 29.1% क्रिटिकल डेमेज 36.4% और 200% डेमेज प्रोग के साथ यहाँ पे यूनिफोर्म इसकी मेथिक है जिसके मैं आपको स्टेट्स बता देता हूँ इसमें स्किल कुलडाउन और क्रिटिकल डेमेज है उनिफोर्म औप्शन में फास्ट औप्शन शेरों रोजर्स दार्क स्टार आर्मर है सेकेंड औप्शन डॉमीनो मारवल ना वाली उनिफोर्म है तो चलिये गाइस बिना किसी देरे के मैं आपको ले चलता हूँ गेम प्ले की तरफ यहां पर टीम में हमने शीहल की लीड वैलकैरी का सपोर्ट और ओफिसली मून नाइट का रुखा है तो चलिए गाइस मैं आपको इसकी स्केल रोटेशन बदा देता हूँ आपको स्टार्ट करना है थ्री केंसल फाइब केंसल अवेकन स्किल के साथ सिक्स्ट स्किल को प्ले होने देना है जब तक कि आपका प्रोग स्टार्ट है उपर आप देख सकते हैं जैसे प्रोग ओफ होता आपको थ्री केंसल फाइब केंसल पूर्ध स्किल यूज़ करनी है पूर्ध स्किल में प्रोक आना चाहिए और इसको पूरी प्लेवने देना है यही सिंपल सा स्किल रोटेशन है इस कास में सेकंड और फिस्ट स्किल भी यूज़ कर सकते हो जस्ट लुक एट दे स्कोर गाईज थर्टी सेकंड नहीं होए और इसने अल्मोस्ट वन मिलियन टच कर लिया है थर्टी सेकंड में वन पॉइंट टू मिलियन काफी ज्यादा डेमेज यूनिफॉर्म में मून नैट का काफी काफी ज्यादा होसम है मैं जतनी तारीफ करू उतनी कम है आपको यह यूनिफॉर्म जरूर लेनी चाहिए इसको जरूर अविकन करना चाहिए आपको डेक फ्राइडे सेल पे आप इस यूनिफॉर्म को जरू यहां पर गाइस मैं आपको बता देता हूं कि जब यह फ्रोस बीस्ट मीडल ऑफ दे एरिना जंप करता है तो आपको 3 कैंसल 5 कैंसल सेकिंड स्किल करना है देन उसको कैंसल करना आपको फोर्ज स्किल में तो काफी जदा अच्छा डेमेज कर पाएगा मून नाइट तो यही इ करना है जब इसकी रोर का टाइम होता है इस गाइस वीडियो को पूरा देखेगा तो मिलते हैं वीडियो के एंड में सो कीप इंजोइंग दैव वीडियो पूरी स्किल में तो इंड में 10 को साल Hoochrit कि आप इसकी रूरा थेत defenses जदा लग जदा वीडियो गलिए किल में ढुदज ऑच्टा सान्गीश्टाप चितल साल इसाल टाऊ है जँ जब दुदियो झाल झाल गांट एक वह को लूप एड़ नमबर गाइस लूप एड़ नमबर अलमोस्ट 6 मिलियन 6 मिलियन टाश कर लिया है हमने देखते है कितने स्कोर होता है 6.2 मिलियन इसकोर फाइनली विज सीटी प्यू अफ एनर्जी मौन नाइट की न्यू उनिफोर्म के साथ इस रेली रेली ओसम गाइस रेली ओसम आई होब गाइस यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एसी वीडियो फीचर में देखते रहने के लिए तो मिलते हैं गा झाल झाल